पहले आपके दिमाग में यह क्लियर पॉइंट होना चाहिए कि मैं जो पढ़ूंगा वो पेपर में आना चाहिए। Chemistry में 180 में 180 कैसे लाएं? एक महीने के बाद कहां ठंडी पड़ जाती है। देखो है साइंस, और साइंस बहुत लॉजिकल है, इतना तो आप समझ लो। कोई नहीं रोक सकता तुम्हारे नंबर आने में। भाई कहां जाएंगे नंबर फिर, अगर तुमने ये सारी चीजें फॉलो कर ली। Chemistry में 180 में 180 कैसे लाएं? आसान नहीं है, मुश्किल है, लेकिन इंपॉसिबल नहीं है। तो आप 180 में 180 ला सकते हो अगर आप कुछ चीजें फॉलो करते रहो, है ना। कुछ चीजें अगर आप फॉलो करते रहो तो आपके जरूर आ जाएंगे। तो सबसे पहली बात, जो मेरे बैक साइड आपको दिख रहा है, कुछ क्वेश्चन मार्क लगे हुए हैं। असंभव तो नहीं है, लेकिन पहले तो सोचने वाली बात है। इस क्वेश्चन मार्क पे पहले आप कुछ सेकंड विचार करें कि क्या मेरे 180 में 120, 180 में 180 आ सकते हैं? सोचें जरा, 180 में 180 आ सकते हैं क्या? और मुझे जवाब बताएं जल्दी फटाफट से, क्या आप 180 ला सकते हो? जल्दी बताएं। कुछ बच्चे कह रहे हैं आ सकते हैं, यस सर यस सर, मतलब किसी ना किसी के आते हैं, यानी कि आपके भी आ सकते हैं। पहली बात तो ये, सबसे पहला पॉइंट यही है कि किसी ना किसी के 180 में 180 आएंगे, यानी कि आपके भी आ सकते हैं। ये लाइन आपको एक पेज पर लिखकर पहले सामने चिपकानी होगी, जो भी आपका स्टडी रूम है। क्या लाइन आपको चिपकानी होगी? इस लाइन के बारे में सबसे पहले बिल्कुल बेसिक से बात करेंगे हम, है ना, कोई हवाबाजी नहीं। किसी ना किसी के आएंगे, इंग्लिश वाली हिंदी पढ़ लेते हो ना, यानी मेरे भी आ सकते हैं। असंभव तो नहीं है, लेकिन कैसे आप ला सकते हो, पहली बात तो ये, कैसे आप ला सकते हो, पहली बात तो ये। सबसे पहला तो देखो, पढ़ना तो पड़ेगा, ये आपके दिमाग में बिठा लो। अगर आपने सच में ये चुना है कि नेक्स्ट ईयर मैं एग्जाम दूं neet का, तो मुझे पढ़ना पड़ेगा। आप बिना पढ़े नंबर नहीं ला सकते, पहली बात। कोई शॉर्टकट मार के नंबर नहीं ला सकते, मेहनत आपको करनी ही होगी। ये बात एकदम दिमाग में बिठा लो और डेली अपने दिमाग को बताओ कि मुझे मेहनत करनी होगी तभी मैं सेलेक्ट हो पाऊंगा, तभी मैं 180 में 180 ला पाऊंगा। पहले अपने दिमाग में लाओ। तो अब हम बात कर लेते हैं कि क्या वो पॉइंट है जो आपको ध्यान रखने पड़ेंगे इस तैयारी के दौरान, क्योंकि देखो मैच तो आपका स्टार्ट होने वाला है ना, अब मैच आपका 18 तारीख से शुरू होगा। तो अभी हम 4-5 दिन पहले क्या कर रहे हैं, हम तैयारी कर रहे हैं, स्ट्रेटजी बना रहे हैं कि हमें मैच कैसे खेलना है। हम प्रैक्टिस कर रहे हैं अभी कि हमारे पहले गेम के रूल सेट हो जाएं ताकि हम तैयारी उसके अकॉर्डिंग कर पाएं। नहीं तो शुरू में 1-2 महीने निकल जाते हैं, फिर समझ में आता है कि नहीं ऐसा करना चाहिए। इसलिए हम आपके सामने इस, आज आए हैं कि हम आपको बता दें कि इस तरीके से आपको चलना पड़ेगा, तभी आप अच्छे नंबर ला सकते हैं। और तैयारी आपकी अच्छी हुई और ऊपर वाले का साथ हुआ तो जरूर 180 में 180 आपके आ जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहला सवाल जो था वो आपके दिमाग में आ चुका था और उसका जवाब मैं दे चुका हूं कि किसी ना किसी के आएंगे, यानी कि तुम्हारे भी आ सकते हैं। अब बात कर लेते हैं Chemistry के तीन सेगमेंट की। एक है मेरे पास फिजिकल Chemistry, एक है मेरे पास ऑर्गेनिक Chemistry और एक है मेरे पास इनऑर्गेनिक Chemistry, जैसा कि सब लोग, सब लोग जानते हैं। और Chemistry इतना बढ़िया सब्जेक्ट है कि यह आपके दिमाग के सारे धागे खोल देता है। कैसे? फिजिकल Chemistry की जहां तक मैं बात करूं तो फिजिकल Chemistry आपकी कैलकुलेशन चेक करेगी, यानी कि लिटिल बिट मैथ्स तुम्हारी अच्छी होनी चाहिए इसमें। तो फिजिकल Chemistry में थोड़ा कैलकुलेशन चेक होता है। ऐसा नहीं है कि हर एक सवाल न्यूमेरिकल आता है फिजिकल में से, कुछ कॉन्सेप्चुअल सवाल भी आते हैं। तो तैयारी के दौरान जो भी टीचर्स आपको पढ़ा रहे हैं बहुत अच्छे से आपको सारे लेक्चर करने हैं। अगर आपने एक भी लेक्चर मिस नहीं किया, सारे लेक्चर कवर कर लिए, रिवीजन लेक्चर कवर कर लिए, अच्छे से नोट्स बना लिए, टेस्ट एक भी नहीं छोड़ा, तो कोई नहीं रोक सकता तुम्हारे नंबर आने में। भाई कहां जाएंगे नंबर फिर, अगर तुमने ये सारी चीजें फॉलो कर ली। बस यही तो फॉलो नहीं होता, यही तो हमारे अंदर वो जिद है, वो पता नहीं एक महीने के बाद कहां ठंडी पड़ जाती है। शुरू के एक महीने बहुत जोरदार तैयारी चलती है, लेकिन फिर पता नहीं कैसे आपकी जिद जो है वो कमजोर होती जाती है और फिर आप उस समय खड़े होते हो कि जब आपका ढेर सारा बैकलॉग हो जाता है। तो पहले से ही बता रहा हूं, हर एक लेक्चर आपको कवर करना है, प्रॉपर रिवीजन लेक्चर देखना है, शॉर्ट नोट्स आपको बनाने हैं, उसका रिवीजन करके टेस्ट अच्छे से अटेम्प्ट करना है। ऐसा नहीं कि तैयारी नहीं और टेस्ट चले देने। भाई ऐसी नौबत ही क्यों आने दे रहे हो कि बिना तैयारी के टेस्ट देना पड़ रहा है, है ना। तो ये चीज बिल्कुल ध्यान रखें। तो फिजिकल Chemistry में आपकी कैलकुलेटिव वाली अप्रोच चेक हो जाती है कि आपकी कैलकुलेशन कैसी है, और कोई बहुत भारी कैलकुलेशन नहीं आती, कोई ऐसी बहुत भारी मैथ्स वाली कैलकुलेशन नहीं आती, सिंपल कैलकुलेशंस आती है, फॉर्मूले में पुट करके आंसर निकालने वाली चीजें ज्यादातर मिलेंगी आपको इसमें। ऑर्गेनिक Chemistry में आपकी लॉजिकल अप्रोच चेक होगी, लॉजिकल अप्रोच आपकी चेक होगी कि बॉन्ड किसका किससे बन रहा है, ठीक, कौन से बॉन्ड टूट रहे हैं, कौन से नए बॉन्ड बन रहे हैं, बिल्कुल बेसिक लॉजिक लगता है इसमें। और कुछ टाइप ऑफ रिएक्शन होती हैं जो आपको पढ़ाया जाएगा, जिससे भी आप पढ़ रहे होगे बिल्कुल उनको फॉलो करना, वो बिल्कुल बताते जाएंगे कि इस रिएक्शन में ये इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर में ये रिएक्शन इंपॉर्टेंट है, ये वाला सवाल पिछले साल आया था, ये वाला सवाल पिछले से पिछले साल आया था, ये सारी की सारी चीजें आपके साथ हो रही होंगी। बस आपको लेना है उस चीज को, आपको एक्सेप्ट करना उस चीज को कि जो टीचर्स पढ़ा रहे हैं आपके, वो बिल्कुल आपकी मदद कर रहे हैं। पहली बात तो ये मान के चलें कि वो आपको उस जगह पर बता रहे हैं कि नहीं ये वाली चीज इंपॉर्टेंट है, ये वाली चीज इंपॉर्टेंट है बेटा, इसको लिख लो, लिख लो, लिख लो, इसके सवाल लगा लो, वो बिल्कुल आपके सामने खड़े होंगे और बता रहे होंगे, ठीक है। इनऑर्गेनिक Chemistry में जस्ट लाइक ऑर्गेनिक इसमें भी लॉजिकल अप्रोच ही होती है, लेकिन कुछ इसमें कुछ रिएक्शन वाइज पोर्शन जैसे ब्लॉक Chemistry वाला पार्ट है, ठीक है, इसको आपको बार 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 लिख लिख के लिख लिख के याद रखना ही होगा। और इसमें ऐसा नहीं कि मतलब एकदम बैठ के रटने लगे। ब्लॉक Chemistry में केमिकल बॉन्डिंग की बहुत अच्छी अप्रोच लगती है, तो केमिकल बॉन्डिंग को अगर आपने समझ लिया ना, केमिकल बॉन्डिंग को अगर आपने अच्छे से समझ लिया तो ये समझ लो कि आपकी ये ब्लॉक Chemistry अच्छी हो जानी है। केमिकल बॉन्डिंग की ही चीजें वहां अप्लाई होंगी, उसमें भी लॉजिक होता है। कई बार आपको लगता है कि नहीं इनऑर्गेनिक तो रटने वाला सब्जेक्ट है, ठीक है, चीजें तो सारी याद करके जाते हो, चीजें तो सारी दिमाग में बैठा के जाते हो ना एग्जाम में, तो ऐसा इनऑर्गेनिक के साथ जाती क्यों करते हो तुम लोग कि नहीं इनऑर्गेनिक में तो रटना पड़ता है? ऐसा कुछ भी नहीं है। जो भी टीचर्स पढ़ाएंगे वो बिल्कुल लॉजिकल अप्रोच से आपको चीजें सिखाएंगे, तो उनका इस्तेमाल करना है। हाँ, कुछ जगह पर ट्रेंड्स होते हैं, कुछ जगह पर रिएक्शन होती हैं, तो वो बार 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 लिख के आपको देखना पड़ता है। Physics में भी तो यही करते हो आप, फिजिकल Chemistry में भी यही करते हो, बार बार क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हो, आपको चीजें दिमाग में बैठ जाती हैं कि इस टाइप के सवाल में ऐसा फॉर्मूला लगता है, इसमें ऐसा फॉर्मूला लगता है। तो है, देखो है साइंस, और साइंस बहुत लॉजिकल है, इतना तो आप समझ लो, ठीक है। तो इसलिए ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही लॉजिकल चीज है, इसको रटने बैठ गए तो कहानी खत्म हो जाएगी। कितना रटोगे भाई, कितना रटोगे? और आपको neet की तैयारी करनी है, कोई पीएचडी नहीं करनी। पहले तो आप ये क्लियर हो जाओ, पहले आपके दिमाग में ये क्लियर पॉइंट होना चाहिए कि मैं जो पढ़ूंगा वो पेपर में आना चाहिए। यानी कि अगर neet तक की बात करें तो पिछले साल 2023 का भी पेपर देखें तो एनसीईआरटी बेस्ड बहुत सारी चीजें थी, मैक्सिमम चीजें एनसीईआरटी बेस्ड थी। इसका मतलब आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। और वो एनसीईआरटी कहां से करोगे? टीचर्स पढ़ा देंगे यार, हम लोग किस लिए बैठे हैं, हम लोग निकाल निकाल के रिएक्शन पढ़ाएंगे आपको उसमें से, और यही तो करते आ रहे हैं इतने सालों से, है ना। तो बिल्कुल अच्छे से आपको फॉलो करना है, ठीक। किसी भी इंडिविजुअल के साथ कोई जाति नहीं करनी कि नहीं हमको तो ऑर्गेनिक पढ़नी है, नहीं हमको फिजिकल पढ़नी है, नहीं हमको आईओसी पढ़नी है। जब आपकी ये तीनों चीजें सही होंगी तभी हम बात करेंगे 180 की। इसका मतलब है कि तीनों आपकी इक्वली गुड होना चाहिए, है ना, तीनों आपके इक्वली गुड होना चाहिए, तभी मामला जमेगा, तभी मामला जमेगा। और पेपर में ऐसा होता है, जैसे इस बार थोड़ी इनऑर्गेनिक में ट्विस्ट करके चीजें पूछी गई हैं, हो सकता है कल के दिन ऑर्गेनिक में या फिजिकल में पूछ लें, है ना। तो वो सारी की सारी चीजें आपको batch में सिखाई जाएंगी भाई, ठीक है। तो ये ध्यान रखें, फिजिकल, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक तीनों पोर्शन है, तीनों अपने आप में लॉजिकल हैं, सबके अपने अपने लॉजिक हैं।